बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपके साथ उमैर। उम्मीद करता हूं सब खैरियत से होंगे। आप देख रहे हो Umair Cooking Secrets। Viewers, आज हम बनाएंगे आलू, पालक, प्याज और बेसन के मिक्स पकौड़े जो बहुत ही मज़े के क्रिस्पी बनते हैं। इसको बनाने का तरीका मैं आपको बताता हूँ, बिल्कुल सादा और आसान सा तरीका है। तो ये देखें, सबसे पहले हमने एक बाउल के अंदर एक प्लेट बेसन ऐड करेंगे। नमक हम एक चम्मच डाल रहे हैं, आप हस्ब ज़ायका डाल सकते हैं। सुर्ख मिर्च आधा चम्मच, कुटा हुआ धनिया दो चम्मच, साबुत ज़ीरा एक चम्मच। ये हमने डाल के इसको पहले अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद बेसन हमारे पास एक प्लेट थी तो सारा मटेरियल हम एक एक प्लेट ही डालेंगे। एक प्लेट हमने प्याज की डाल दी है, एक प्लेट टमाटर डालेंगे। पालक जिसको हमने अच्छी तरह से धो के बारीक काट लिया है, ये देखें, ये भी डाल देंगे इसमें एक प्लेट। और आलू भी हमारे पास बारीक कटे हुए, ये भी एक प्लेट डाल देने हमने। सात से आठ अदद सब्ज़ मिर्चें हैं बारीक कटी हुई, ये डाल के हमने पहले इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद आधी प्लेट पानी की हमारे पास, ये डाल देंगे और दो अदद इसमें अंडे डाल देंगे। इसको दोबारा हमने अच्छी तरह से मिक्स करना है। ये आपने ख्याल करना है कि जो बेसन ज़्यादा नहीं डालना तो आपके पकौड़े क्रिस्पी नहीं बनेंगे। दूसरी साइड पे हमने कढ़ाई के अंदर ऑयल लेके जब ऑयल हल्का गर्म हो जाए तो इसमें हमने पकौड़े इस तरह से एक चम्मच की मदद से डाल देने हैं ताकि ये पक कर तैयार हो जाएं। ये आपने याद रखना है कि फ्लेम तेज़ नहीं रखना, दरमियाने फ्लेम पे आपने तीन से चार मिनट के लिए एक साइड इसकी पकानी है। तो ये देखें, एक साइड इसकी पक चुकी है, इसको हम चेंज करते हैं साइड इसकी। ये देखें, फ्लेम अगर तेज़ रखेंगे तो ये जो है ना ऊपर से जल जाएंगे और अंदर से कच्चे रह जाएंगे, नहीं पकेंगे और क्रिस्पी नहीं बनेंगे। तो दूसरी साइड भी, भी हम इसको तीन से चार मिनट तक पकाएंगे। तो ये देखें, माशाअल्लाह माशाअल्लाह इसकी दूसरी साइड भी पक कर तैयार हो चुकी है। इसको निकालते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माशाअल्लाह माशाअल्लाह हम फाइनल लुक की तरफ जाते हैं। तो ये देखें, माशाअल्लाह सुबहान अल्लाह, मेरे अल्लाह की शान, फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। व्यूअर्स, ये आप देख सकते हैं कि हमने आलू, पालक, प्याज और बेसन के मिक्स पकौड़े बनाए हैं जो बहुत ही मज़े के क्रिस्पी बने हैं। तो व्यूअर्स, इसके साथ ही साथ अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम हैं तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दिया करें। इसके साथ ही साथ रेसिपी अगर अच्छी लगे तो हमें प्यारे से कमेंट के साथ ज़रूर आगाह किया करें ताकि हमारी हौसला अफजाई होती रहे और हम आपकी खिदमत में डेली बेसिस पे नत नई वीडियो लेकर आते रहें, क्योंकि ये आपकी तरफ से मोहब्बत होती है, प्यार होता है। मिलेंगे इंशाल्लाह एक नई वीडियो के साथ, तब तक दीजिए इजाज़त, अपना रखिएगा बहुत सारा ख्याल। अल्लाह हाफिज़।